चलिए अब wings के बाद हम legs की बात कर लेते हैं। Cockroaches have three pairs of leg, तीन पेयर लेग के यहाँ पाए जाते हैं और तीनों ही पेयर जो है वो थोरेसिक रीजन में ही हैं, थोरेक्स में ही हैं, ठीक है। एब्डोमिनल रीजन में और हेड रीजन में कोई लेग नहीं है, तो थोरेसिक रीजन में थ्री पेयर्स ऑफ लेग यहाँ पर पाए जा रहे हैं। तो तीन पेयर ऑफ लेग हैं और तीन ही थोरेसिक सेगमेंट हैं। तो फर्स्ट पेयर ऑफ लेग पाया जाता है प्रोथोरेसिक रीजन में, तो बोल देते हैं प्रोथोरेसिक legs. सेकंड पेयर पाया जाएगा मीजोथोरेसिक सेगमेंट में, तो बोल दिया मीजोथोरेसिक लेग। और थर्ड पेयर पाया जाएगा मेटाथोरेसिक सेगमेंट में, तो बोल दिया मेटाथोरेसिक legs. ठीक है, टोटल थ्री पेयर्स हैं। अगर इस डायग्राम में आप देखो यहाँ पर, तो जो ये बड़ी सी प्लेट है जो मैंने आपको अभी लार्जेस्ट स्क्लेराइट बताया था, ये क्या है? ये है प्रोनोटम, है ना, जो प्रोथोरेक्स पर है। और फिर ये आप यहाँ पर जो है legs हैं वो देख रहे हैं। जो cockroach की legs हैं वो बहुत ही स्पेशलाइज्ड हैं किसी भी सरफेस पर बहुत तेज भागने के लिए। आप जानते हैं ये कर्सोरियल एनिमल्स हैं, ये फास्ट रनर हैं, इनको इस नाम से जाना जाता है कि ये बहुत तेज भागेंगे। और आपने देखा भी होगा बहुत स्मूथ सरफेस पर भी, बहुत चिकनी और बहुत स्मूथ सरफेस पर भी जहां पर नॉर्मल चलना मुश्किल है, ये वहां पर भी बहुत तेज भाग के और निकल जाते हैं और अपनी जान बचा लेते हैं। तो ये इनकी legs की खास बात है। ठीक है, तो यहाँ पर अब हम ऑब्जर्व करते हैं कि legs का एक्चुअल स्ट्रक्चर क्या है। देखिए मैंने आपको यहाँ भी इस ओरिजिनल लेग पर भी लेबलिंग करके मैं आपको दिखा रही हूँ। ठीक है, तो पहली बात तो ये कि जो लेग है वो थोरेसिक रीजन में है और जो लेग बॉडी से अटैच हैं, जो legs हैं वो अराइज होते हैं between the sternum and the pleura, क्योंकि इनका लोअर ओरिजिन है, ये नीचे वाले पार्ट से अराइज होते हैं, तो ये स्टर्ना मतलब वेंट्रल साइड वाली स्क्लेराइट और लेटरल साइड वाली स्क्लेराइट, उन दोनों के बीच से इनका ओरिजिन होता है। क्लियर? अब इसका स्ट्रक्चर ऑब्जर्व कर लेते हैं। ये देखिए, ये डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है, ये है एक्चुअल एक लेग जिसका फर्स्ट पार्ट होता है कॉक्सा। देखिए कॉक्सा, ठीक है, कॉक्सा यहां भी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये ये पार्ट है कॉक्सा।
ठीक है, कॉक्सा जो है ये हार्ड पोडोमियर है, ठीक, जो कि बॉडी से आर्टिकुलेट कर रहा है, जो कि बॉडी से जुड़ा हुआ है, राइट। पोडोमियर वर्ड मैंने यहाँ पर यूज किया, ये वर्ड पहले भी आ चुका है। जब मैंने आपको एंटीना पढ़ाया था तो उसके सेगमेंट को पोडोमियर कहा था। यहाँ भी जो लेग आप देख रहे हैं, लेग में सेगमेंट्स हैं, है ना, और जॉइंटेड अपेंडेजेस इन्हें कहा जाता है, ये बात आप जानते हैं। फाइलम आर्थ्रोपोडा के जनरल फीचर में हम पढ़ चुके हैं कि these animals have jointed appendages, और वो बहुत क्लियर आपको दिख रहा है कि देखिए लेग में ये बहुत सारे सेगमेंट्स हैं, राइट। तो हर एक सेगमेंट को हम पोडोमियर कहेंगे। Podomere is a common word for the segment, ठीक है। तो कॉक्सा एक हार्ड पोडोमियर है जो बॉडी से आर्टिकुलेट करेगा, जो बॉडी से जुड़ा हुआ है, या लेग बॉडी से कॉक्सा की हेल्प से ही जुड़ी हुई है, ये बात आप बोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद एक छोटा पार्ट है ट्रोकेंटर, उसके बाद आता है फीमर। फीमर लॉन्ग पार्ट है और हार्डेस्ट पार्ट है। Hardest part of the cockroach leg वो है फीमर, राइट। ये बहुत मजबूत पार्ट है जो बहुत स्मूथ मूवमेंट में हेल्प करता है। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट आया टिबिया। टिबिया जो है it is thin cylindrical part है ये, और ये लॉन्गेस्ट पार्ट ऑफ लेग भी है, सबसे लंबा पार्ट है ये। ये बात आपको ध्यान रखनी है। Cockroach की लेग का हार्डेस्ट पार्ट फीमर है, टफ पार्ट फीमर है, और जो लॉन्गेस्ट पार्ट है वो टिबिया है, राइट। टिबिया के बाद आते हैं टार्सस, ठीक है। टार्सस जो हैं, टार्सस के पास फाइव टार्सोमियर्स हैं। टार्सस में टोटल फाइव सेगमेंट्स हैं। तो जो टार्सस के सेगमेंट हैं उनको बोला है टार्सोमियर्स। आप काउंट कर लो, one two three four five segments हैं यहाँ पर। और यहाँ पर भी देखिए बहुत क्लियर आपको काउंटिंग दिखाई हुई है, बहुत क्लियर टार्सोमियर्स, ठीक है। कॉक्सा था, कॉक्सा के बाद यहाँ पे ये ट्रोकेंटर था क्योंकि ये स्मॉल पार्ट है। उसके बाद आया फीमर, फीमर के बाद आया <clears throat> टिबिया, और ये आ, आ गए अब टार्सोमियर्स, ठीक, क्लियर है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसके एंड पार्ट पे यहाँ पर क्लॉज हैं और ये दो कुछ आपको राउंडेड स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं, ठीक है। ये जो क्लॉज हैं और जो ये पैड्स हैं यहाँ पर ये जो स्वेलन पार्ट पाया जा रहा है, जो हेयरी जो पैड हैं, ठीक है, ये जो है वो एडहेसिव पैड्स की तरह काम करते हैं और Cockroach को किसी भी सरफेस पर चलने के लिए हेल्प करते हैं। मींस ये जो, जो जिस भी बेस पर Cockroach चल रहा है उस बेस पर उसको फर्मली अटैच होने में हेल्प करते हैं ताकि मूवमेंट स्मूथ हो और इजीली हो पाए। तो ये जो लास्ट के दो पार्ट हैं, जो ये टार्सल क्लॉज हैं और जो ये पैड हैं एडहेसिव पैड्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ठीक है, तो this is a overall structure of a cockroach leg. Three pairs of leg हैं जिसके ये पोडोमियर्स आपको ध्यान रखने हैं। ठीक है, कॉक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टिबिया और टार्सस। टार्सस के फर्दर सेगमेंट्स हैं जिनको हम टार्सोमियर्स कह देते हैं। ठीक है, और लास्ट में क्लॉज हैं और एडहेसिव पैड्स हैं। राइट, तो लेग कंप्लीट।